नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 13 जून दिन मंगलवार आगे राजनिती स्जुरी दिनबड की खबरों को वस्तार से जानने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर देश्वी आदव ने बीजेपी पर कसातंच संतोष मांजी ने स्टफ़े को लेकर बताई यह वज़ा नई सिक्चक न्यूक्ति नियामवाली पर समराथ चौधरी ने बिहार सरकार को लेकर कही ये बार नितिश कुमार ने बिहार सरकार में मंतरी संतोष मांजी का अस्तफ़ा किया मंजूर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आई है कि जिससे महागडबंधन में अनबन की जलक साफ तौर पर दिखने लगी है दरसल जीतर ना मांची के बेटे संतोष शुमन के मंतरी पस इस्तिफा देने की खबर सामने आई है मीडिया में चल रही खबरों के नुसार बिहार सरकार में मंतरी संतोष सुमन के इस्तिफा सौपने के बाद मंतरी विजय चोदरे उस स्टिफे को लेकर नितीश कुमार के आवास पर पहुंचे बता दे कि नितीश कुमार ने मान्ची के बेटे संतोष मांची के स्टिफे को मंझूर कर लिया है बिहार सरकार के इस मंत्री के इस्तिफे वाली खबर को लेकर बीजेपी निताओं नहीं कही ये बात जीताराम मांची के बेटे और बिहार सरकार में मंत्री संतो सुमन के इस्तिफे वाली खबर की हवा अब विरोधी दलो के खेमे तक भी पहुँच चुकी है शायदस लिए बीजेपी के प्रदेश अध्याक्ष समरार चौधरी के तरफ से यह बयान सामने आया है कि नतीश कुमार अपने गडबंधन को समाल नहीं पा रहे हैं और पूरे देश के विपक्षी दलों को जोरने चले हैं महीं बीजेपी प्रवक्ता निखिल आनन द्वारा कहा गया कि जीताराम मांजी कोई भी फैसला बहुत ही सोच समझ कर करते हैं उन्हें कोई भी भ्रमत नहीं कर सकता है वे बहुत पुराने नेता हैं आगरोंने कहा कि मांजी ने जो सवाल उठाए हैं नितीश कुमार ने इस वजह से अपने ही मंतरी को दिया नसीहत अक्सर नितीश कुमार को देखा गया है कि किसी प्रकार के भी लापरवाही की खबर नितीश कुमार तक पहुंचती है तो वे इन लापडवाहियों को लेकर अपने अधिकारियों पर बिगरे नजर आते हैं एक ऐसा ही मामला फिर से सामने आया जहां मुख्य मंत्रे नितीश कुमार इस बार अपने किसी अधिकारी पर नहीं बल्कि अपने मंत्री पर ही बिगरे दिखाई दिये दरसल यह मामला एक मौतपुर्ण कारिकरम के दोरान का था जहां सूचना एवं प्रॉदर की मंत्री सुमष सिंग को नितीश कुमार ने बार बार बात करते देख लिया इस दुरान नितीश कुमार ने अपने ही मंत्री को निशाने पर लेते वे कहा कि आप लोग आपस में ही बात करिएगा कि मेरी बात भी सुनिएगा आप जे विभाग के सेकरेटरी साहब सुन रहे हैं लेकिन आप ध्यान नहीं दे रहें या बात ठीक नहीं है साथ नितीश कुमार ने अपने ही मंत्री को नसीहत देते वे कहा किस बात को समझे और तेजी से काम करिये दरभंगा एम्स प्रस्ताविट जमीन को केंदर के तरफ से खारच करने के बाद सियम नितीश ने कही ये बात अब इहाल में ही दरभंगा एम्स को लेकर बिहार सरकार के प्रस्ताविट जमीन को केंदर सरकार द्वारा खारच कर दिया गया इससे लेकर पक्ष वे पक्ष दोनों ही एक दूसरे पर हमलावड है बीते ही दिनों सुसील कुमार मोदी ने समुद्दे को लेकर नितीश कुमार को अपने निशाने पर लिया था अब नितीश कुमार का बयान सामने आ है दरसल बिहार सरकार दौरा दरभंगा एम्स के लिए केंदर सरकार को सुझाए गये जमीन को खारज करने के बाद नितीश कुमार ने कहा है कि केंदर सरकार के दिमाग में कुछ और बात है जिससे यह स्थिती बनी है वही स्वास्ते विवाग के अपर मुके सचीव प्रत्य अमरत के तरफ से यह बयान सामने आया है वहीं यदी DMCS से हट कर यदी AIMS का नड़मान होता है तो इसके कई फायदे होंगे संतोष मांची ने इस्तिफ़े को लेकर बताई यह वज़ा प्यार सिर्कार में मंत्री संतोष मांची के इस्तिफ़े की खबर सामने आई है जिसे लेकर संतोष मांची ने बयान दिया है उन्होंने कहा कि मैंने अपना इस्तिफा मुख्य मंतरी को भेज दिया है मेरे इस्तिफा देने की एक ही वज़ा है विलाय करने के लिए हमारे पास प्रिस्ताव आया था हमने अपने कारिकरता और विधाई को और सभी से बात की तो सभी ने विलाय के लिए मना कर दिया विलाय का प्रस्ताव जदियू के तरफ से आया था लेकिन हमें वो मन्जूर नह देश में कोई ऐसा राज्य नहीं जो एक साथ इतनी नौक्री दे रहा हूँ आगे भी हम नौक्री देंगे इतना कहते ही उन्होंने बिना किसी का नाम लिए बीजे भी परतंज कस्तेवे कहा कि हम कलम बाट रहे हैं लेकिन कुछ लोग तलवार बाटने में जुटे हैं नई सिक्चक नियमावाली पर समरार चौधरी ने बिहार सरकार को लेकर कही ये बाट बिहार राज में नई सिक्चक नियमावाली को लेकर सिक्चक अभ्यर्थियों दोरा कई प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं ऐसे बीच इस नई नियमावाली के विरोध में उतरे सिक्चक अभ्यर्थियों ने भाजपा के प्रदीश अध्यक्ष और विधान मंडल दल के निता विजय से मुलाकात कर अपनी परिशानियों को बताया। एक बार फिर से जाती को मुदा बनाकर बीजेपी ने आरोप लगाते वे कहा है कि रायस्थान, बंगाल, बिहार, पंजाब की राज सरकारे ओबिसी को वाजब लाब नहीं दे रही है। कॉंग्रस की सरकार है, साथी बिहार में महागरबंधन और पंजाब मेयाम आदमी की सरकार मौजूद है, बता दे कि हारोप बीजेपी नेता और केंद्रे मंतरी भुपेंदर यादव दोरा लगाए गए हैं। क्या तेही जुन को विपक्षी एक्ता के महाबैठक के जवाब में बीजेपी बना रही रन नीतियां? देश में विपक्षी एक्ता की बैठक 23 जुन को होने वाली इस बैठक को लेकर तयारियां शुरू हो चुकी है। साथ ही साथ यदि बीजेपी का या आयोजन आयोजित होता है तो बीजेपी काड़े करता हूं और नेताओं को साहित रखने में भी यह आयोजन काफी मददगार साबित हो सकता है। समरार चौधरी के डिगरी पर जदियू के 72 घंटे वाले अल्टीमेटम पर भाजपा ने दिया यह जवाब। अभी बीते ही दिन और जदियू के तरफ से बीजेपी के प्रदीश रध्याक समरार चौधरी के डिगरी को लेकर सवाल खड़े किये गया थे। बेतु के और निराधार हैं। साथ ही नितीश कुमार ने कहा कि पिछले 9 सालों में केंदर सरकार ने बिहार के लिए कुछ भी नहीं किया लेकिन हर जगा उसकी ही चर्चा होती रहती हैं। बिहार में काफी काम किये हैं लेकिन उसकी चर्चा कोई नहीं करता है। पतादे की हाल में ही जीतर नाम मांजी ने लोकसभा के 5 सीटों की मांगी थी लेकिन उनकी ये मांग पूरी नहीं हो सके। इस पर अभी बीते ही दिनों हिंदुस्तान अवाम मोर्चा के अध्यक्ष चीतर नाम मांजी ने मीडिया से बाच्चीत के दुरान कहा कि वे लोकसभा चिनाओ में अब एक सीट पर भी नहीं लड़ेंगे हालाकिनों ने यह भी कहा कि हर आदमी को आसावादी होना इस अभी तक सपा करने में विस्वास रखती थी लेकिन आज वह भश्म भी लपेट रही है सपा के नेता रिशी मुनियों की तपस्तली में जा रहे हैं वहीं कॉंग्रस हनुमान जी का साहरा ले रहे हैं आगर उनने कहा कि इस सब विधर्वे भारतिय संस्कृति और देवी देवताओं का सम्मान करना सीख गया इसका क्रिडिट देश के प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी को जाता है बीजेपी के इस बयान से क्या बढ़ेगी केजरिवाल की मुस्किले देली के प्रशासनिक अधिकारियों के ट्रांसफर पोस्टिंग को लेकर केंदर सरकार द्वारा अध्यादेश लाए गया था इस अध्यादेश के आने के बाद देली सरकार के हाथ से अधिकारियों को लेकर ये सक्तियां खत्म हो गई है जिसके बाद केजरिवाल देश के कई राजे में घूम घूम कर समर्थन जुटाने में लगे हुए हैं अध्यदेश के किलाव समर्थन जुटाने के लिए राम जिला मैदान में केजरिवाल ने रैली भी आयुजित किया था लेकिन अब मीडिया में चल रही खबरों के मताबिक बीजेपी के एक वर्ष नीता द्वारा कहा गया कि हमें विश्वास है कि हमारे पास सद्धादीश पारत कराने के लिए परयाब संख्याबल है। ऐसे में अब यह देखना होगा कि के जिवाल इस ध्यदेश के खिलाब परयाब समर्थन जुटा पाते हैं या फिर केंद्र सरकार इस ध्यदेश को सफलता पुर्वक पास करवा देती है हाला कि कहीं न कहीं यदि बीजेपी नेता का अबयान सच हुआ तो आम आदनी पार्टी की मुश्किले बढ़ सकती हैं नरिंद्र मूदी ने इसे लेकर विरोधी दलों पर साधा निशाना आज 70,000 युवाओं को सरकारी नौकरी का न्युक्ति पत्र देश के प्रधान मंतरी नरिंद्र मूदी द्वरा सौपा गया न्युक्ति पत्र बाटने के साथी प्रधान मं जब सरकारी नौकरी की बात आती थी तो भी ये भाई भती जावाद और भ्रशचार ही करते थे आगे उन्होंने विरोधी दलों को अपने निशाने पर लेते वे कहा कि देश के करोरों लोगों के साथ एंट पार्टियों ने विश्वास घात किया है लेकिन आज हमारी सरका आज के सवाल की और आज का सवाल है आपके अनुसार चीतर ना मांची बिहार के राजनीती में एक निता की रूप में कैसे दावेदार हैं